नमस्कार व्यूअर्स, mann sundar शो में देखने को मिले काफ़ी twist एंड टर्न से, जहां पर देखने को मिला कि अब एक तरफ तो यहां पर जो रूही है चकोरी बनकर यहां पर घर के अंदर रह रही होती है, बावर्ची बनी होती है और कोई भी फ़िलहाल के लिए रूही को नहीं पहचान पा रहा होता है। तो अब यहाँ पर जो अग्नि ने चाल चली थी कि नहार को बेहोश करके उसके साथ रात बिताएगी और फिर उन दोनों को एक होने से कोई नहीं रोक पाएगा, लेकिन वो खुद ही जो आइसक्रीम थी जो चकोरी को दी थी उसने, उसे पहले ही अवनी बदल चुकी होती है, गलती से बदल दी थी, वो नहीं जानती थी कि इस आइसक्रीम के अंदर बेहोशी की दवा है। तो यहाँ पर वो बेहोशी की दवा वाली जो आइसक्रीम थी वो अग्नि ही खा जाती है और चकोरी जो है वो उस आइसक्रीम को नहीं खाती है। बाकी परिवार वाले सब बेहोश हो चुके होते हैं, यहाँ तक कि अग्नि भी खुद बेहोश हो जाती है। और अब नहार जैसे स्टोर रूम में जाता है, उसे ऐसा लग रहा था जैसे कि यहाँ पर रूही है, क्योंकि अग्नि रूही बनकर आगे आगे चल रही थी, नहार उसके पीछे पीछे था, लेकिन कुछ आगे चलकर अग्नि बेहोश हो जाती है और अब नहार स्टोर में पहुंच जाता है जहां पर रूही होती है। अब रूही को वो पहले तो पहचान नहीं पाता है, लेकिन जैसे ही नहार गिरने वाला होता है, रूही नहार को संभालने वाली होती है, तो एकदम से रूही का जो घूंघट है वो खुल जाता है। नहार उसका चेहरा देख लेता है, बट उसे चक्कर से आ रहे होते हैं, उसकी आंखें बंद हो रही होती, नींद आ रही होती है, तो इस वजह से वो एकदम बोल तो देता है कि रूही ये तुम ही हो ना, लेकिन जो चकोरी यानी कि रूही है वो बात को पलटने वाली है। तो फिलहाल के लिए यहाँ पर नहार नहीं जान पाएगा रूही का सच, लेकिन उसे पूरा पूरा शक हो चुका होता है। तो अब देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है। अब कुछ समय के बाद नहार सारी सच्चाई जानने वाला है कि ये रूही है जो चकोरी बनकर यहाँ पर रह रही है। अभी के लिए तो सच सामने नहीं आएगा, लेकिन कुछ समय के बाद सारा सच जब नहार के सामने आएगा तो फिर क्या होगा नहार का फैसला, क्या सच्चाई जानने के बाद भी देगा रूही का साथ?